Hello everyone, welcome back to my channel once again. So आज की वीडियो बहुत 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 ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, हेल्पफुल टू। सो आज की वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा और एंड तक ज़रूर देखनी है। सो, मैं आपको बता देती हूँ कि मैं इस वीडियो में क्या करने वाली हूँ। वैसे तो आप थंबनेल और टाइटल देख के समझ गए होंगे कि मैं क्या करने वाली हूँ, बट एक बार मैं फिर से आपको बता देती हूँ। तो आज की वीडियो में मैं एक यूट्यूबर को फॉलो करने वाली हूँ स्टार्टिंग से एंड तक। उनको फॉलो करके मैंने इस लुक को क्रिएट किया है। तो इस वीडियो में मैं अंजरी शेख को फॉलो करने वाली हूँ और उनका भी यूट्यूब पे चैनल है। मेरे डिस्क्रिप्शन में उनके चैनल की लिंक ऑलरेडी आपको मिल जाएगी। अगर आपको चेक करना है तो आप वहाँ से विज़िट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। वैसे तो आप में से कई लोग उनको जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको, ईज़िली आप जाके देख सकते हैं। सो गाइस, मैं आपको यहीं पे क्लियर करना चाहती हूँ कि मैं इस तरीके की वीडियो फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ और मेरे लिए एक टास्क ही है किसी को फॉलो करके और उनके जैसा लुक क्रिएट करना, वो भी सिमिलर, बहुत ज़्यादा टफ होता है गाइस, बट मैंने फिर भी ट्राई किया है। I hope आपको इस तरीके की वीडियो पसंद आएगी। अगर आपका रिवर्ट अच्छा आया इस वीडियो पे तो मैं श्योर मैं इस इस तरीके की वीडियो और भी क्रिएट करूँगी। और आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप मुझे बताना। और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि अंजरी शेख मेरी पर्सनल सेकंड फेवरेट हैं, फेवरेट I mean वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। सो that's why उन्होंने, जब मैं उनकी वीडियो देख रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस लुक को फॉलो करूँ। ऐसा कुछ मैं चाहती तो मैं इसका इंस्पायर भी कर सकती थी, बट मैंने सोचा नहीं, मैं इनको फॉलो करके ये करती हूँ। सो गाइज़, यहाँ पे मैंने आपको बहुत ज़्यादा क्लियरिटीज़ दे दी हैं। सो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं मैंने किस तरीके से उनको फॉलो किया, क्या क्या प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं इस वीडियो में। सबसे पहले उन्होंने अपने फेस पे एक सीरम अप्लाई किया, मैं भी ऐसे ही कर रही हूँ। मेरा सीरम गुड वाइब से है और मुझे इसका एग्जैक्ट नेम नहीं पता, तो आप लिंक देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। और इसके बाद उन्होंने अपने फेस पे कोई सनस्क्रीन लगाई थी, मैंने भी ऐसे ही किया है। इसके बाद उन्होंने प्राइमर अप्लाई किया। प्राइमर लगाने के बाद उन्होंने फाइव मिनट स्टे करने के लिए बोला था, मैंने ऐसे ही उसको फेस को छोड़ दिया है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मेरे फेस पे बहुत सारे पिंपल्स हो गए हैं, I don't know why. इसके बाद उन्होंने फाइव मिनट के बाद उन्होंने एक फाउंडेशन लिया। फाउंडेशन में उन्होंने हाइलाइटर को मिक्स किया जिससे कि थोड़ा सा ग्लोई ग्लोई लगे हमारा बेस, तो मैंने भी ऐसे ही किया है। उनका जो फाउंडेशन था बहुत ज़्यादा शेयरिंग कवरेज वाला था, बहुत ज़्यादा एच डी टाइप्स नहीं था, बहुत ज़्यादा नॉर्मल था, सी थ्रू होने वाला था। सो मैंने भी इसी तरीके का लिया है। और क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है इस वजह से मैंने थोड़ा सा इसमें सीरम अप्लाई किया है। अगर आप आप भी ड्राई कॉम्प्लेक्शन या ड्राई स्किन वाले हैं तो आप भी ऐसे कर सकते हैं।
सो, अपना फाउंडेशन मैंने अपने पूरे फेस पे स्प्रेड कर लिया है डॉट डॉट फॉर्म में अप्लाई कर लिया है और मैं अपने नेक पे भी थोड़ा सा लगाऊंगी। इसके बाद मैं फाउंडेशन ब्रश से अपना पूरा फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और आप देख सकते हैं बहुत स्मूथली ब्लेंड हो रहा है, कोई भी पैचेस नहीं पड़ रहे हैं, कोई भी हार्श लाइन नहीं हो रही है, बहुत स्मूथली अच्छे से ब्लेंड हो गई है। इसके बाद उन्होंने डायरेक्टली अपने फेस पे कॉन्टोर करना स्टार्ट कर दिया। सो मैं भी यहाँ पे यही कर रही हूँ, कॉन्टोर कर रही हूँ। उन्होंने कॉन्टोर स्टिक से ही कॉन्टोरिंग करी है, मैं भी ऐसे ही कर रही हूँ। गाइस मेरे पास सेम प्रोडक्ट नहीं थे, बट मेरे पास जो मेरे प्रोडक्ट थे मैं उन्हीं से ही कर रही हूँ। और मैं आपको भी यही बोलना चाहूँगी कि अगर आप किसी की वीडियो देख रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आ, आपके पास भी वही सेम प्रोडक्ट होने चाहिए। आपके पास जो है आप उनसे ही कर सकते हो ईज़िली। सो यहाँ पे मैंने ऐसे ही किया है और अपनी कॉन्टोरिंग को अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ और उन्होंने भी काइंड ऑफ इसी तरीके से किया था। इसके बाद उन्होंने अपनी आईब्रोज़ को फिल किया था, यहाँ पे मैं भी अपनी आईब्रोज़ को ही फिल कर रही हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि मैं अपनी मोस्टली वीडियोस में अपना आई मेकअप सबसे पहले करती हूँ, फिर मैं अपना फेस मेकअप करती हूँ। बट यहाँ पे मैं किसी को फॉलो कर रही हूँ, जैसे जैसे वो बता रही है मैं वैसे करूँगी। सो इसलिए मैं अपना आई मेकअप लास्ट में करूँगी, अपने फेस मेकअप को पहले करूँगी। सो यस गाइस, स्पूली के हेल्प से अच्छे से मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। और यहाँ पे आई शेडो के लिए मैंने अपनी rose gold eye shadow palette use करी है एंड उसमें से ये वार्म ब्राउन शेड लेके और अपनी क्रीज लाइन पे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। और आपकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपका आई मेकअप अच्छे से हो जाएगा यार। इसके बाद उन्होंने एक ब्लैक काजल लिया है और अपने लिड पे उसको अच्छे से प्रेस किया है और एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से उन्होंने अच्छे से उसको ब्लेंड कर लिया। और वो ज़्यादा ऊपर तक नहीं गई थी उसको लेके, काजल को लेके, वो अपने लिड पे ही रही थी। सो मैं भी उन्हीं को फॉलो कर रही हूँ जैसे जैसे वो कर रही थी। इसके बाद उन्होंने एक black black colour eye shadow लिया है एंड उसको अपने काजल के ऊपर अच्छे से प्रेस किया। मैं भी सेम वैसे ही कर रही हूँ, आप देख सकते हो। और गाइज़ ये बहुत ज़्यादा इजी टिप्स है, अगर किसी को ब्लैक स्मोकी आईज टाइप्स चाहिए कोई लुक तो आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। सिर्फ टू आई शेडो में आपका ये लुक शॉर्टेड हो जाता है यार, क्या चाहिए और। सो, काजल के लिए उन्होंने अगेन सेम ब्लैक काजल ही यूज़ किया है। सो मैं भी यहाँ पे यही कर रही हूँ। सो गाइज़ मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि मैं जो वॉइस ओवर कर रही हूँ वो अर्ली मॉर्निंग कर रही हूँ। जो भी नॉइज़ आ रही है उसको थोड़ा सा अवॉइड कर देना, जाने देना। और यहाँ पे जो उन्होंने वार्म ब्राउन शेड लिया था वही सेम शेड को लेके वो अपने काजल के साथ स्मच कर रही थी अच्छे से। सो मैं भी यहाँ पे यही कर रही हूँ। स्मच करने के लिए आप कोई भी इस तरीके का ब्रश ले सकते हैं।
या कोई भी फ्लैट शेडर ब्रश ले सकते हैं। गाइस आपके पास एक अच्छे ब्रश होने चाहिए। मेकअप में ब्रश का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है, बहुत तगड़ा वाला रोल होता है। अगर आपके पास अच्छे ब्रश नहीं हैं तो मेकअप बिल्कुल अच्छा नहीं हो सकता आपका। और कई बार आप बिना मेकअप के भी बहुत अच्छा लुक कर लेते हैं, बट कई बार आपको मेकअप ब्रश चाहिए ही होते हैं। सो मेकअप ब्रश भी इम्पोर्टेंट होते हैं। ओके फ़ाइन, यहाँ पे अभी मैं ब्लश लगा रही हूँ और हाइलाइटर उन्होंने थोड़ा थोड़ा लगाया था, सो मैंने भी यहाँ पे लगा लिया है। एंड आप, आपको मैं यहाँ पे दिखा भी रही हूँ, उनको जस्ट फॉलो कर रही थी मैं। सो, इसके बाद उन्होंने एक हाइलाइटर लगाया, मैं भी यहाँ पे हाइलाइटर लगा रही हूँ और उनको देखते देखते कर रही थी। बहुत अच्छा मोमेंट था यार ये, बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे। तो हाइलाइटर लगा रही हूँ यार, हाइलाइटर लगाना किसको पसंद नहीं होता, मुझे तो बहुत पसंद है। इसके बाद वो यहाँ पे मशकारे को ऐसे ऐसे कर रही थी, तो मैं भी ऐसे ही कर रही हूँ, मैं आपको दिखा भी रही थी। बहुत मतलब फ़नी फ़नी चीज़ें करती हैं, बहुत क्यूट सी, मतलब क्या मैं बोलूँ, आप, आप एक बार देखना आपको समझ आएगा। इसके बाद उन्होंने एक रेड कलर की लिपस्टिक वेयर करी, मैं भी यहाँ पे वैसे ही कर रही हूँ। गाइज़ आप मुझे बताना वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी नहीं लगी। अगर अच्छी लगी लाइक कर देना, नहीं लगी अनलाइक कर देना। मैं और मेहनत करूँगी और ज़्यादा एफर्ट्स डालूँगी वीडियोस में। प्लीज़ गाइज़ जो भी आपको लगता है मुझ तक उस चीज़ को पहुँचाइए। So fine guys, this is my final look. अब देख लीजिए, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना सिमिलर है या नहीं है, या कितना सिमिलर है, मैं मैंने कहाँ पे ठीक नहीं किया, कहाँ मिस्टेक थी मेरी, आप लोग मुझे बताना। और अंजरी शेख, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो so thank you, thank you for coming. और प्लीज़ आप, आप भी मुझे बताना कि मैंने आपको आ, आपका सिमिलर कर पाया या नहीं कर पाया। मुझे ये लुक बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। ये वीडियो शूट करके मुझे बहुत अच्छा लगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया, आप मेरी सेकंड फेवरेट हो, वो हमेशा रहोगी। सो गाइज़ आपको भी ये चीज़ बोलना चाहूँगी, वीडियो अच्छी लगे देन प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर देना, जिससे कि आपके और भी फ्रेंड्स मेरे साथ जुड़ सकें, मेरी वीडियोस को देख सकें, उनको भी थोड़ी सी नॉलेज मिले मेकअप के बारे में। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़, नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। So that's it, bye.